Hello doston, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो के माध्यम से आपके कुछ डाउट्स हैं वो मैं क्लियर करने का कोशिश करूंगा, क्योंकि एंट्रेंस एग्जाम रिजल्ट निकलने के बाद इतने सारे मुझे कमेंट आ रहे हैं, जिसमें यहाँ पर मैंने सारे कमेंट का जो क्वेश्चन है वो पिक किया है और आज के इस वीडियो के माध्यम से इस सारे क्वेश्चन का मैं आंसर आपको दूंगा। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर कंप्लीट डिटेल्स आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। ये वीडियो देखने के बाद आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब रखिएगा, क्योंकि जैसे ही यहाँ पर DDU की तरफ से कोई भी अपडेट आता है आपको इस चैनल पर सबसे पहले मिल जाता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा, ठीक है, और एक अच्छा सा कमेंट कर दीजिएगा। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे, जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो ये है कि एंट्रेंस रिजल्ट के बाद का प्रोसेस क्या है, यानी एंट्रेंस रिजल्ट जो निकला है उसके बाद का जो प्रोसेस है वो क्या होगा, नेक्स्ट हमें क्या करना होगा, ठीक है। जो दूसरा क्वेश्चन है वो ये है कि मेरिट लिस्ट कब तक आएगा, ठीक है। और जो तीसरा है वो ये है कि कितना मेरिट लिस्ट आएगा, यानी जो मेरिट लिस्ट तैयार होता है वो कितने तक आता है, एक दो तीन चार पाँच, कितना मेरिट लिस्ट आता है। फिर जो चौथा क्वेश्चन है वो ये है कि एक, एक के बाद जो दूसरा मेरिट लिस्ट आता है वो कितने दिन में आ जाता है, ठीक है। फिर जो यहाँ पर पांचवा क्वेश्चन है वो ये है कि कितना पाने पर एडमिशन पक्का है। ये जो क्वेश्चन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मुझे 400 से एबव कमेंट आ चुके हैं, उसमें यही पूछा जा रहा है कि मेरा इतना मार्क है, क्या मुझे DDU मेन कैंपस मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो ये भी मैं आपको समझाने वाला हूँ, ठीक है। और जो यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन है वो ये है कि कितना प्रोसेस और है एडमिशन के लिए, ठीक है, यानी रिजल्ट के बाद का क्या क्या और प्रोसेस अभी बचा है, क्योंकि काफ़ी लोगों को नहीं पता होता है कि इसके बाद का प्रोसेस क्या है, इसके बाद का प्रोसेस क्या है। तो ये भी मैं बताऊंगा। ऑलरेडी मैंने दो वीडियो इस पर बनाया है कि प्रोसेस क्या होता है, कैसे क्या होता है। अगर आपने नहीं देखा है तो आपको इस वीडियो देखने की ज़रूरत पड़ेगी, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, ये वीडियो बिल्कुल मिस मत करिएगा एक भी पार्ट। तो चलिए एक एक करके क्वेश्चन को जानते हैं और उसका आंसर के बारे में भी डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर जो सबसे पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है कि एंट्रेंस रिजल्ट के बाद का प्रोसेस क्या है, ठीक है। तो एंट्रेंस रिजल्ट के बाद का जो प्रोसेस होता है वो होता है चॉइस लॉकिंग का। आपको ऑप्शन दिए जाते हैं कि आप Choice Lock कर लें, ठीक है। जिस भी कोर्स का आएगा मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा कि कैसे आपको Choice Lock करना है, ठीक है। हो सकता है एक ऑफिशियल नोटिस भी आ जाए कि क्या क्या प्रोसेस है, क्या क्या करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट बनाना है, क्योंकि पिछले साल एक ऑफिशियल नोटिस जारी हुआ था। तो ऐसा आता है तो वो भी आपको इस वीडियो के माध्यम से बता दी जाएगी, ठीक है। फिर जो दूसरा है वो ये है कि मेरिट लिस्ट कब तक आएगा, क्योंकि रिजल्ट आ चुका है। तो रिजल्ट के बाद का जो प्रोसेस होता है वो होता है चॉइस लॉकिंग का। चॉइस लॉकिंग के बाद ही मेरिट लिस्ट आता है, यानी कल 10 तारीख को रिजल्ट निकला है तो हो सकता है कि आज या कल में आपका Choice Lock का ऑप्शन आ जाए और जैसे ही ये ख़त्म होता है उसके बाद ही मेरिट लिस्ट आना स्टार्ट हो जाएगा, यानी तीन से चार दिन के अंदर मेरिट लिस्ट आने की संभावना अधिक है। यहाँ पर हंड्रेड परसेंट कन्फर्म इसलिए नहीं बताया जा सकता है क्योंकि इस पर कोई भी ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है, ठीक है। फिर यहाँ पर जो तीसरा क्वेश्चन है वो है कितना मेरिट लिस्ट आएगा। ये काफ़ी लोगों के अंदर डाउट है कि अगर पहला में नहीं होता है तो उसके बाद क्या दूसरा आता है, या दूसरा में नहीं होता तो क्या तीसरा आता है। तो यहाँ पर ये कोई कंफर्म नहीं होता है क्योंकि टोटली डिपेंड करता है कि कितने बच्चे काउंसिलिंग में यहाँ पर रिपोर्टिंग किए हैं, कितने बच्चों ने एब्सेंट रहा है, तो इसके बाद ही नेक्स्ट कट ऑफ रिलीज होता है। और ये टोटली डिपेंड करता है कि कितना सीट है, कितने बच्चों ने एब्सेंट किया है, ठीक है। तो ऐसे करके मेरिट लिस्ट बढ़ता रहता है। अगर दो ही मेरिट में सारे एडमिशन फुल हो जाते हैं तो तीसरा नहीं आने की जरूरत पड़ती है, चाहे एक ही में फुल हो जाता है तो दूसरा आने की आवश्यकता नहीं होती है। तो ये टोटली ये कोई कहा नहीं जा सकता है तो कितना आ सकता है, ठीक है। क्योंकि पीछे साल का बात कर लें तो यहाँ पर बीएससी मैथ में चार कट ऑफ आए थे, तो ऐसे में बात कर लें तो चार कट ऑफ भी आते हैं, दो भी आते हैं, तीन भी आते हैं, एक तो आते ही आते रहते हैं। तो यहाँ पर मिनिमम तो एक पक्का है, पर मैक्सिमम चार तक भी आते हैं। तो ये हंड्रेड परसेंट कन्फर्म नहीं कहा जा सकता है। जैसे ही आएगा मैं आपको बताते रहूँगा कि कितना कट ऑफ आएगा, तो अलर्ट रहिएगा, ठीक है। अब फिर जो चौथा क्वेश्चन है वो ये है कि एक के बाद दूसरा मेरिट लिस्ट कितने दिन में आता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मान लें आज के दिन पहला रिलीज हुआ है मेरिट लिस्ट, ठीक है, कल उसका काउंसलिंग है, तो कल काउंसलिंग बाद यहाँ पर ये देखा जाएगा कि कितने बच्चों का अभी सीट बचा है, कितने बच्चों ने कल काउंसलिंग में अपना रिपोर्टिंग नहीं कराया है, तो उसके बाद नेक्स्ट कट ऑफ एक या दो दिन के गैप में ही निकल जाता है। यहाँ तक कि जिस दिन काउंसलिंग ख़त्म होता है उस दिन शाम को भी निकलने के चांसेस होते हैं, कई बार निकल भी जाते हैं, तो एक से दो दिन के अंदर ही निकल जाते हैं, ठीक है। अब बात कर लें इसका नेक्स्ट क्वेश्चन, तो यह है कि कितना पाने पर एडमिशन होगा, ठीक है। ये काफ़ी लोगों ने मुझे पूछा है, तो यहाँ पर बात कर लें तो काफ़ी लोगों ने काफ़ी अच्छा मार्क्स पाया है, जो कि हंड्रेड परसेंट कहा जा सकता है कि उनका एडमिशन हो सकता है, ठीक है। पर यहाँ पर मैं कोई भी यहाँ पर हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ नहीं कह सकता, क्योंकि ये ऑफिशियली ही बता पाना मुमकिन होगा, क्योंकि यहाँ पर कुछ भी अनऑफिशियली नहीं बताया जा सकता है, ठीक है। मेरिट हो सकता है हाई भी जा सकता है, हो सकता है लो भी जा सकता है। तो अगर आप कम पाएँ तो बिल्कुल टेंशन मत कीजिए। जैसे ही मेरिट लिस्ट आएगा मैं आपको बता दूंगा कि किसका एडमिशन होगा किसका नहीं होगा। तो ऐसे में आप प्लीज़ पैनिक मत होइए और झूठे अफवाहों के से बचिए, ठीक है। झूठे जो मेरिट लिस्ट दिखाए जा रहे हैं उससे आप बचिए और उसे लेके आप पैनिक मत होइए, ठीक है। फिर जो छठवां प्रोसेस है, जो छठवां क्वेश्चन है वो है कि कितना प्रोसेस और है एडमिशन के लिए। तो मैंने आपको बताया कि रिजल्ट के बाद का जो होता है Choice Lock होता है, उसके बाद मेरिट लिस्ट निकलता है। अगर आप उसमें अगर आ गए हैं तो आपको एक काउंसलिंग लेटर मिलता है, वो डाउनलोड करना पड़ता है। डाउनलोड करके जो भी डॉक्यूमेंट होता है वो काउंसलिंग दिन आपको जाना पड़ता है, वहाँ पर रिपोर्टिंग कराना पड़ता है, अपना काउंसलिंग कराना पड़ता है। काउंसलिंग बाद आपको फीस चालान मिलती है जो कि आपको ला के सबमिट करना रहता है और एक से दो दिन के अंदर जो भी फी रिसिप्ट है वो ले जाकर अपनी यूनिवर्सिटी में जमा करना पड़ता है। जमा करते ही आपका एडमिशन कंफर्म हो जाता है। उसके बाद क्लास स्टार्ट होगा तो आप जाके क्लास कर सकते हैं।
तो यही बस प्रोसेस है, ज़्यादा प्रोसेस नहीं होता है। जो भी प्रोसेस होगा नेक्स्ट फर्दर मैं कंप्लीट अपडेट आपको प्रोवाइड कराता रहूँगा, तो टेंशन बिल्कुल लेने की बात नहीं है। बस आप अपडेट रहिए, चैनल को सब्सक्राइब रखिए और ऐसे वीडियो पाने के लिए, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब रखिएगा। और अगर आपके मन में अब भी कोई क्वेश्चन उठ रहा होगा तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।